Hello friends, welcome to Madhav dresses. Madhav dresses में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में देखिए फ्रेंड्स, हम Kanha ji की Cotton की ड्रेस बनाएँगे और इस ड्रेस को हमने सिर्फ एक रूमाल से बनाया है। आठ दस रुपये का एक रूमाल आ जाता है, उसकी हेल्प से हमने इस ड्रेस को बनाया है। और ये ड्रेस चार और पाँच नंबर Kanha ji को इजीली आ जाएगी। जो मेज़रमेंट मैंने बताया है वीडियो के अंदर, तो ये चार और पाँच नंबर दोनों Kanha ji को आप पहना सकते हैं। तो ये बहुत ही कंफर्टेबल ड्रेस है, आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और वीडियो को पूरा देखें। तो चलिए फ्रेंड्स, इस ड्रेस को बनाना शुरू करते हैं। इस ड्रेस को बनाने के लिए यहाँ पर देखिए हमने ये एक Cotton का रुमाल लिया है और इसका मेज़रमेंट आपको बता देती हूँ। इस रुमाल की लंबाई है साढ़े ग्यारह इंच और इसकी चौड़ाई भी साढ़े ग्यारह इंच है। देखिए यहाँ से बिल्कुल चौकोर रुमाल है ये। अब हमें क्या करना है, हमें इसे ऐसे फोल्ड करना है। देखिए मैं उल्टी साइड से फोल्ड करूंगी क्योंकि हमें यहाँ पर मार्क लगाना है, तो फिर वो सीधी साइड नहीं दिखेगा। और यहाँ से देखिए नीचे से हमें साढ़े तीन इंच पर मार्क करना है। तो यहाँ से ऐसे हम साढ़े तीन इंच पर मार्क करेंगे इस तरह से, और इधर से भी साढ़े तीन इंच पर मार्क लगाएंगे और इन दोनों मार्क को मिलाकर यहाँ से कटिंग कर देंगे। अब इसके बाद देखिए ये कटिंग हो गया, ये वाला पीस हमारा बचा हुआ है, यहाँ पर हम मार्क लगाएंगे। तो यहाँ से देखिए हमें मार्क लगाना है इस तरह से तीन इंच का, और तीन इंच मार्क करने के बाद यहाँ से लंबाई में लेंगे हम आठ इंच इस तरह से, और इसको यहाँ से ऐसे मिलाकर इस पट्टी को भी कट कर लेंगे। यहाँ पर देखिए हमने इस पट्टी को भी कट कर दिया है। अब हमारे पास ये वाला पीस बचता है, तो यहाँ पर देखिए इसकी चौड़ाई कितनी है, ये है यहाँ पर सवा इंच, और इसकी लंबाई यहाँ से देखिए आठ इंच ही हमें कट करनी है। तो यहाँ पर ऐसे मार्क करेंगे और इस पट्टी को भी हम यहाँ से ऐसे कट कर देंगे। अब देखिए हमने यहाँ पर ये पीसेस कट किए हैं। अब शुरू में जो हमने साढ़े तीन इंच चौड़ाई के पीस लिए थे, इन दोनों पीस को देखिए हम आपस में यहाँ से ऐसे सिलाई करेंगे, और सिलाई करने के बाद जब ये यहाँ से जुड़ जाएगा तो हम इसके ऊपर प्लेट्स लगाएंगे। तो यहाँ से हम ऐसे प्लेट्स लगाना शुरू करते हैं। देखिए जैसे हम ड्रेस में, हर ड्रेस में प्लेट्स लगाते हैं, इस तरह से प्लेट्स लगाएंगे और यहाँ से इसको स्टिच करते जाएंगे। तो चलिए इतना काम कर लेते हैं, फिर आगे बताते हैं कि कैसे करना है। अब देखिए ये प्लेट्स लग करके तैयार हो गई है। अब हमने जो एक पट्टी कट की थी सवा इंच की और आठ इंच चौड़ी, देखिए यहाँ पर हमने इस पट्टी को लिया था और हमारी जो कमर रेडी हुई है यहाँ पर, ये देखिए मैं बता देती हूँ आपको, ये छः इंच तैयार हुई है। तो हमने इसको आठ इंच थोड़ा सा लंबा कट किया था। अब हम इसको क्या करेंगे, यहाँ से उल्टी साइड से ऐसे रखेंगे और इस पट्टी को इस पर कमर के ऊपर सिल लेंगे।
इस पट्टी को सिलने के बाद अब देखिए इसको हम यहाँ से ऐसे सीधी साइड करेंगे और यहाँ पर हम नेफा बनाएँगे। इसके बाद एक डोरी लेंगे और इस डोरी को लेकर हमें देखिए इसके अंदर डोरी लगानी है। तो यहाँ से इसको ऐसे मोड़ेंगे और एक बार थोड़ा सा अंदर की साइड ऐसे मोड़ देंगे और इसके अंदर यहाँ पर डोरी रखेंगे और डोरी रखने के बाद इसको सिल देंगे और डोरी के ऊपर सिलाई नहीं लगनी चाहिए। तो इस तरह से चलिए हम इस पट्टी को भी सिल लेते हैं। अब देखिए नेफा लगाने के बाद हमने एक और पट्टी कट की थी तीन इंच चौड़ी। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, देखिए इसको यहाँ से ऐसे मेज़र करेंगे और हमें पहले देखिए एक साइड से यहाँ से ऐसे मोड़ना है और मोड़ने के बाद सिलाई लगानी है और सिलाई लगाने के बाद हम इसको यहाँ से ऐसे नापेंगे, देखिए इस तरह से, और इसके बराबर करते हुए थोड़ा सा हम एक्स्ट्रा मोड़ने का छोड़ेंगे, बाकी को कट कर देंगे और यहाँ से भी ऐसे मोड़कर हम इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ से देखिए मैं इसको ऐसे कट कर देती हूँ और कट करने के बाद हम ऐसे मोड़कर इधर सिलाई लगा लेंगे और ऐसे मोड़कर इधर सिलाई लगा लेंगे और इसके बराबर इसको कर लेंगे। तो इसके ऊपर मैं सिलाई लगा लेती हूँ। ये देखिए मैंने इसको दोनों साइड से यहाँ से इस तरह से स्टिच कर लिया है। अब हम ये ड्रेस लेंगे और इसको ऐसे उल्टा रख देंगे और उल्टा रखने के बाद ये वाला जो पीस है इसको भी हम ऐसे उल्टा रखेंगे यहाँ पर और इसके यहाँ पर हम सिलाई या तो आप इधर से लगा सकते हैं, देखिए सीधी साइड कर लेंगे और इस नेफे के ऊपर जहाँ पर हमने ये सिलाई लगाई थी इस तरह से इसको स्टिच कर लेंगे। तो यहाँ पर हम एक सिलाई लगा लेते हैं। यहाँ पर देखिए इसको हमने अच्छे से सिल लिया है। अब इसको देखिए यहाँ से सीधा करते हैं और ये जो ऊपर है इसको यहाँ से देखिए इस तरह से मोड़ेंगे हम और मोड़ने के बाद यहाँ पर सिलाई लगाएंगे और इसके अंदर भी हमें एक डोरी लगानी है। तो देखिए यहाँ से ऐसे करेंगे, पहले थोड़ा सा फोल्ड करेंगे और फिर इसके अंदर डोरी रखेंगे और फिर यहाँ से इसको ऐसे सिल देंगे। तो देखिए ये कुछ इस तरह से बनेगा। उसके बाद हमें क्या करना है, हमारे रुमाल में से जो ये छोटा सा पीस बचा था इसके हमें चार पीस कट करने हैं। यहाँ पर देखिए हम इस तरह से चार पीस कट करेंगे और कट करने के बाद यहाँ पर जो देखिए हमने डोरी लगाई है इस डोरी के अंदर हम इसको ऐसे रख देंगे यहाँ पर इस तरह से और इस तरह से रखने के बाद हम इस पर यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। तो चलिए हम इतना काम कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए सिलाई लगाने के बाद अब हम इसको यहाँ से ऐसे खींच देंगे पकड़कर इस तरह से देखिए। और ये जो हमारा बाहर की तरफ एक्स्ट्रा कपड़ा निकला हुआ है इसकी हम कटिंग कर देंगे। तो देखिए ये कुछ इस तरह से बन जाएगी। ऐसे ही हमने यहाँ पर देखिए किया है। इसको यहाँ से पकड़कर खींच देंगे और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये ड्रेस बन करके तैयार हो गई है। एक छोटे से रूमाल से हमारी कितनी प्यारी ड्रेस बनी है। चलिए अब ड्रेस Kanha ji को पहना लेते हैं। तो देखिए Kanha ji आ गए हैं। अब हमें क्या करना है, पहले हमें ये जो नीचे का पोर्शन है इसमें ऐसे चुन्नटें करनी है, इकट्ठा करना है इसको इस तरह से। और फिर जो ऊपर वाला पोर्शन है यहाँ से इसको ऐसे इकट्ठा करना है, ये देखिए। और हम यहाँ से Kanha ji के गले में डालेंगे और यहाँ से इसको ऐसे बांध देंगे। मेरी डोरी थोड़ी सी लंबी हो गई है, आप थोड़ी सी छोटी कट करिए। और यहाँ से डालने के बाद अब देखिए हाथों के नीचे से इसको ऐसे ले जाएंगे और नीचे ले जाने के बाद यहाँ पर देखिए इस तरह से इसको पीछे की साइड बांध देंगे यहाँ से। और बांधने के बाद इसको देखिए घेरे को ऐसे सेट करके और पीछे हम यहाँ पर पिन अप कर देंगे। यहाँ पर एक पिन लगा देंगे नीचे की साइड से। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से देखिए ये पिन निकल रहा है, इसको अच्छे से ऐसे पिन अप करें। तो देखिए फ्रेंड्स, ये ड्रेस बन करके बिल्कुल तैयार हो गई है। छोटे से एक रूमाल से हमने ये ड्रेस बनाई है। आपको कैसी लगी आज की ड्रेस? अगर पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए राधे राधे।